नमस्ते friends, Mrs homemaker with new ideas में आपका स्वागत है। आज मैं बहुत ही Special chutney आपको बताने जा रही हूँ। जिस समय हमारे घरों में सॉस नहीं हुआ करते थे, तब हमारी दादी, नानी, मम्मी इसी chutney को पकोड़े के साथ सर्व करते थे। आप इसे Bread-pakoda, आलू बोंडा या sandwich किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले चार tamatar को हमने आग में पका लेना है। जब तक ये पक रहे हैं, एक मिक्सर जार में 100 ग्राम धनिया पत्ता साफ करके हमने ले लिया है। साथ ही आठ दस कली लहसुन और हरी मिर्च तीखेपन के अनुसार डाल देंगे। इसे हम क्रश कर लेंगे बिना पानी के। नमक ऐड करना है स्वाद के अनुसार। क्रश करने के बाद देखिए इस तरह से ये दिखेगा। अब इसमें हम पकाए हुए tamatar को रफली चॉप करके डाल देंगे। इसे भी, भी हम पल्स मोड पर एक एक सेकंड रोक कर चलाएँगे। इसे हमें महीन पेस्ट नहीं तैयार करना है। tamatar में बहुत पानी खुद ही होता है, इसलिए अलग से पानी डालने की आवश्यकता नहीं है, वरना chutney बहुत पतली हो जाएगी। देखिए हमारा chutney तैयार हो गई। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आप सॉस खाना भूल जाएँगे। थोड़ी मेहनत लगती है क्योंकि सॉस हमें इंस्टेंट घर में अवेलेबल हो जाता है और chutney हमें तैयार करनी पड़ती है। आशा करती हूँ वीडियो पसंद आएगा। अगर मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। और नए हैं तो मेरे चैनल में ज़रूर विजिट करिएगा, और भी बहुत सारे ideas है। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, धन्यवाद।